Prem vivah हमेशा से ही लोगों की उत्सुकता का विषय रहा है। इसका नाम सुनकर ही अविवाहित लड़का लड़की के मन में अनेक ख्याल घूमने लगते हैं। शादी के उम्र तक पहुंचा इंसान इसके बारे में सोचता है। कहते हैं प्यार मोहब्बत की कोई उम्र नहीं होती और ये भी सच है कि आज वक्त काफी बदल गया है। आज के दौर पर अधिकतर लोग अपना जीवन साथी खुद चुनना पसंद करते हैं। हमारे भारतीय समाज prem vivah को उतनी स्वतंत्रता के साथ लोग स्वीकार नहीं कर पाते। बात करें पढ़े लिखे व वक्त के साथ बदलती सोच वाले लोगों की तो ऐसे लोगों के लिए prem vivah अब मुद्दा नहीं रहा, लेकिन आज भी बहुत से मध्यम वर्ग के परिवार में माँ बाप अपने बेटी बेटा के लिए खुद ही उसका जीवन साथी देखते हैं। शादी बनाने के लिए जन्म कुंडली इत्यादि सब देखा जाता है, पर इन सब के बावजूद भी कहीं न कहीं लड़का लड़की के मन में हजार सवाल घूमते हैं। हम आपको कुछ उपाय बताते हैं जिन्हें करने से आपको इसमें सफलता मिलेगी। आप अपने प्रेमी को लेकर मन में सही विचार रखते हुए लक्ष्मी नारायणाय नमः मंत्र का जाप करें। जाप शुरू करने से पहले भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की मूर्ति या फिर उनकी फोटो अपने सामने रख ले और जाप के लिए स्फटिक माला का प्रयोग करें। साथ ही ध्यान रखें, शुक्ल पक्ष के गुरुवार को इस मंत्र का जाप शुरू करें। एक दूसरा मंत्र भी है जिसका जाप शुरू करने से पहले अपने प्रेमी या प्रेमिका का ध्यान मन में रखते हुए भगवान श्री कृष्ण की आराधना करते हुए इस मंत्र का जाप शुरू करें, जो कि है केशवी केशवाराध्या किशोरी केशवस्तुता रुद्र रूपा रुद्र मूर्ति रुद्राणी रुद्र देवता। ऐसा करने से prem vivah में सफलता मिलती है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉल करें।